हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अबीहा इंतखाब, आपके अपने यूट्यूब चैनल Abiha Classes सफलता की सोच में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे हैं भारत की राज्य व्यवस्था, एम लक्ष्मीकांत की बुक ही वेरी इंपॉर्टेंट बुक है। अगर आप किसी भी सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं और साथ ही साथ किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर तैयारी कर रहे हैं तो ये बुक आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो आज हम इस बुक का नौवां चैप्टर पढ़ेंगे, नाइन्थ लेसन पढ़ेंगे। और अगर आपके पास ये बुक नहीं है तो फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं हर चैप्टर के साथ PDF भी बना रही हूँ और PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, जहाँ से आपको कंप्लीट नोट्स मिल जाएगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का नौवां चैप्टर। तो नाइन्थ चैप्टर का नाम है मूल कर्तव्य यानी फंडामेंटल राइट्स या फंडामेंटल ड्यूटीज़ अगर हम कह सकते हैं। तो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हमारी क्या हैं? इससे पहले वाले चैप्टर में हमने मौलिक अधिकार पढ़े थे और आज हम मूल कर्तव्य पढ़ेंगे। तो संविधान निर्माताओं ने यह आवश्यक नहीं समझा था कि नागरिकों के मूल कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा जाए, यानी जब हमारा जो संविधान बना उस समय मूल कर्तव्य नहीं थे। हालांकि उन्होंने राज्य के कर्तव्यों को राज्य के निदेशक तत्वों के रूप में शामिल किया। बाद में 1976 में नागरिकों के मूल कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया। 2002 में एक और मूल कर्तव्य को जोड़ा गया। भारतीय संविधान में, में मूल कर्तव्यों को पूर्व रूसी संविधान से प्रभावित होकर लिया गया। यानी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो मूल कर्तव्य हैं वो कहाँ से लिए गए हैं, तो पूर्व रूसी संविधान से प्रभावित होकर लिए गए हैं। उल्लेखनीय है कि प्रमुख लोकतांत्रिक देशों जैसे America, Canada, France, Germany, Australia आदि के संविधानों में नागरिकों के कर्तव्यों को विश्लेषित नहीं किया गया है। अब आगे बात करते हैं स्वर्ण सिंह समिति की क्या सिफारिश थी। 1976 में कांग्रेस पार्टी ने सरदार स्वर्ण सिंह समिति का गठन किया, जिसे राष्ट्रीय आपातकाल के 1975 से 77 के दौरान मूल कर्तव्यों, उनकी आवश्यकता आदि के संबंध संस्तुति देनी थी। समिति ने सिफारिश की कि संविधान में मूल कर्तव्यों का एक अलग पाठ होना चाहिए। इसमें बताया गया कि नागरिकों को अधिकारों के प्रयोग के अलावा अपने कर्तव्यों को निभाना भी आना चाहिए। केंद्र में कांग्रेस सरकार ने इन सिफारिशों को स्वीकार करते हुए बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 को लागू किया। इसके माध्यम से संविधान में एक नए भाग चार क को जोड़ा गया। इस नए भाग में केवल एक अनुच्छेद था और वह अनुच्छेद इक्यावन क था, जिसमें पहली बार नागरिकों के दस मूल कर्तव्यों का विशेष उल्लेख किया गया है। यद्यपि स्वर्ण सिंह समिति ने संविधान में आठ मूल कर्तव्य को जोड़ा, लेकिन हम जानते हैं कि हमारे ग्यारह मूल कर्तव्य हैं, जोड़े जाने का सुझाव दिया था, लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा 10 मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। अब अपने मूल कर्तव्य हम देख लेते हैं जो टोटल ग्यारह हैं। यहाँ पे तो दस बताएंगे, लेकिन एक और कब जुड़ा वो भी हम आगे बात करेंगे। तो अनुच्छेद इक्यावन के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिकों का कर्तव्य ये होगा, संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों और संस्थाओं, राष्ट्र ध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें।
स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें और उनका पालन करें। भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें। देश की रक्षा करें और आहन किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें। भारत के सभी लोगों में सम, समरसता और समान भातृत्व की भावना का निर्माण करें जो धर्म और भाषा, प्रदेश या वर्ग प्रदेश या वर्ग आधारित सभी भेदभावों से परे है। ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरोध में है। हमारी संस्कृति की गौरवशील परंपरा को समझ महत्व समझें और उसका परिरक्षण करें। प्राकृतिक पर्यावरण की जिसके अंतर्गत वन्य झील, नदी और वन्य जीव हैं, रक्षा करें और उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया व भाव रखें। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानवतावाद और ज्ञान अर्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रगति और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले। छः से चौदह वर्ष तक की उम्र के अपने बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराना यह कर्तव्य छियालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ा गया। देखिए, ये सबसे अंतिम जोड़ा गया है जो हम टोटल मैंने अभी बताया था कि दस टोटल आठ थे जो स्वर्ण सिंह समिति द्वारा थे, लेकिन बाद में उसमें दो और जोड़े गए और साथ ही साथ एक और जोड़ा गया और ये जोड़ा गया 2002 में। अब बात करते हैं इसकी विशेषता की कि मूल कर्तव्यों की क्या विशेषता है। तो इनमें से कुछ नैतिक कर्तव्य हैं तो कुछ नागरिक। उदाहरण के लिए स्वतंत्रता संग्राम के उच्च आदर्शों का सम्मान एक नैतिक दायित्व है, जबकि राष्ट्रीय ध्वज एवं राष्ट्रीय गान का आदर करना नागरिक कर्तव्य। कुछ मूल अधिकार जो सभी लोगों के लिए, चाहे वे नागरिक हों या विदेशी, लेकिन मूल कर्तव्य केवल नागरिकों के लिए है, ना कि विदेशियों के लिए। अब आगे बात करते हैं कि इसकी कुछ आलोचनाएँ भी हुई हैं, जैसे कि मूल कर्तव्यों की कुछ आलोचनाएँ, उस पर भी बात कर लेते हैं। कुछ कर्तव्य अस्पष्ट, बहुअर्थी एवं आम व्यक्ति के लिए समझने में कठिन है। उदाहरण के लिए विभिन्न शब्दों की भिन्न व्याख्या हो सकती है। उच्च आदर्श, समग्र संस्कृति, वैज्ञानिक दृष्टिकोण आदि। आलोचकों ने कहा कि संविधान के भाग चार में इनको शामिल करना मूल कर्तव्य के मूल्य व महत्व को कम करती है। उन्हें भाग तीन के बाद जोड़ा जाना चाहिए था ताकि वे मूल अधिकारों के बराबर रहते। अब आगे बात करते हैं मूल कर्तव्यों का महत्व क्या है, तो इस पर भी हम एक दृष्टि डाल लेते हैं। तत्कालीन विधि मंत्री एच आर गोखले ने संविधान लागू होने के 26 वर्षों बाद मूल कर्तव्यों को शामिल करने के निम्नलिखित कारण बताए थे। स्वतंत्र भारत के लिए विशेषता जून 1975 को आपातकाल की पूर्व संध्या पर लोगों के एक वर्ग ने स्थापित विधिक व्यवस्था का सम्मान करने के लिए अपनी मूल प्रतिबद्धता के प्रति कोई उत्सुकता नहीं दिखाई। तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ने को उचित ठहराते हुए यह तर्क दिया कि इससे लोकतंत्र को मजबूती मिलेगी। अब आगे बात करते हैं नई सरकार तिरालीसवें संशोधन अधिनियम 1977 एवं चौवालीसवें संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा बयालीसवें संशोधन संविधान संशोधन अधिनियम 1976 में अनेक परिवर्तन करना चाहती थी। यह परिलक्षित करता है कि संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा जाना आवश्यक था।
यह ज़्यादा स्पष्ट हो गया कि जब वर्ष 2002 में छियालीसवें संशोधन अधिनियम के द्वारा एक और मूल कर्तव्य को जोड़ा गया। अब आगे देख सकते हैं कि वर्मा समिति की क्या टिप्पणियाँ थीं। तो पहली टिप्पणी जो थी राष्ट्र गौरव अपना अप, अपमान निवारण अधिनियम 1971 या भारत के संविधान, राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान के अनादर का निवारण करता है। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 जाति एवं धर्म से संबंधित अपराधों पर दंड की व्यवस्था करता है। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन भ्रष्टाचार में संलिप्त धर्म के आधार पर मत मांगने, लोगों में धर्म, जाति, भाषा के आधार पर विभेद बढ़ाने वाले संसद सदस्यों एवं राज्य विधानमंडल सदस्यों को अयोग्य घोषित करने की व्यवस्था करता है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर दुर्लभ और लुप्त प्राय प्रजातियों के व्यापार पर प्रतिबंध लगाता है। तो आज का चैप्टर आपका बहुत छोटा था, तो आज का चैप्टर बस यहीं पे खत्म होता है। तो थैंक यू दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और आगे हम पढ़ेंगे दस चैप्टर।